नमस्कार। फूलन देवी की हत्या के आरोपी रहे शेर सिंह राणा इस समय हरियाणा के अंदर एक राष्ट्रवादी जनलोक परिवर्तन यात्रा निकाल रहे हैं और उसके प्रवक्ता हैं राजेंद्र सिंह जी नरूका। नरूका साहब, ये बताइए कि ये आपकी जो परिवर्तन यात्रा आप निकाल रहे हैं, इसका क्या ये उद्देश्य क्या है?
राष्ट्रवादी जनलोक परिवर्तन यात्रा भाई शेर सिंह जी राणा का एक बहुत ही आ, गहन चिंतन और सोच विचार के बाद उन्होंने ये निर्णय लिया है कि हरियाणा के अंदर राजनीति में राजपूतों की भागीदारी शून्य हो गई है। दस लोकसभा सीट हैं, वहां कोई भी राजपूत जीता नहीं, और जीता क्या कोई लड़ा नहीं, और लड़ता तो जब जब कोई टिकट देता, किसी ने टिकट तक देने की जहमत नहीं उठाई। हरियाणा में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड के राजपूतों के आपस में रिश्तेदारियां हैं और आज ये प्रश्न चिन्ह लग गया है कि हरियाणा में राजपूत रहते भी हैं या नहीं। तो इसका उनका चिंतन ये था कि भाई राजपूत तो हैं हरियाणा में, लेकिन उनको कहीं भी नजर नहीं आते राजनीतिक रूप से। तो उनका कहना ये था कि हरियाणा में राजपूतों से मिलकर, गांव-गांव जाकर, ढाणी-ढाणी जाकर राजपूतों से मिलकर उन्हें ये बात समझाई जाए कि आपकी राजनीतिक भागीदारी शून्य हुई है, और उसको आंका जाए, उसे सिर गिनाए जाए, लोगों को बताया जाए कि हरियाणा में राजपूत न केवल रहते हैं बल्कि बहुत ही अच्छी स्थिति में हैं और पूरे धमक के साथ रहते हैं।
नरूका साहब, एक बात बताइए कि आप अक्सर सामाजिक मंचों पे नज़र आते हैं और आप अपने आप को सोशल मीडिया के अंदर भी आप अपने आप को एक सामाजिक कार्यकर्ता बताते हैं, लेकिन आप चलते चलते राजनीति की बातें करने लग जाते हैं, तो ऐसा क्या है?
देखो, ना तो मैंने अपने आप को कभी सामाजिक कार्यकर्ता बताया, मैंने ये कभी सामाजिक कार्यकर्ता भी नहीं बताया अपने आप को, न राजनीतिक बताया। मैं जो हूं वो तो लोग आकलन करेंगे कि मैं क्या हूं, लेकिन इतना जरूर है कि सामाजिक सरोकारों में मैं चाहता हूं कि अपनी भूमिका निभाऊं, क्योंकि मेरे दिल के अंदर पीड़ा है और खास तौर से मेरे अपने समाज, क्षत्रिय समाज की जो स्थिति है उसको देखकर, उसके स्वाभिमान की जो दिनों दिन हत्याएं हो रही हैं उसके प्रति मेरे अंदर एक पीड़ा है और मैं उसी के लिए हर जगह प्रयास करता हूं कि वो सामाजिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे और कोई चीज हो, लेकिन क्षत्रियों के स्वाभिमान और मान सम्मान की रक्षा हो। इसीलिए मैं आपको नजर आता हूं, हर सामाजिक संगठन पर भी नजर आता हूं। और राजनीतिक जहां तक बात है, राजनीति मूल रूप से मेरे काम की चीज नहीं है। मैं राजनीति में अपने आप को फिट नहीं पाता हूं, लेकिन हां, समाज नियंत्रित राजनीति हो इसका मैं पक्षधर हूं, क्योंकि सामाजिक संगठनों में कितनी ही शक्ति हो, लेकिन राजनीतिक सत्ता के बगैर सामाजिक संगठन समस्या को उठा सो सकते हैं, उसका हल नहीं कर सकते।
नरूका साहब, आप एक तरफ तो राजनीति को नकारते हो कि मैं राजनीतिक व्यक्ति नहीं हूँ, राजनीति मेरे खून में है नहीं है, लेकिन आप राजनीति नहीं कर पा रहे। लेकिन आप राजनीति के अंदर कभी किसी के साथ हो जाते हो, कभी किसी के साथ हो जाते हो, आप एक जगह टिकते ही नहीं हो। आप कभी करनी सेना के मंच पर नजर आते हो, कभी किसी पार्टी के समर्थ में नजर आते हो, कभी किसी का विरोध कर रहे होते हो, कभी समता के नजर आते हो, हो सकता है कल को आगे आप किसी ममता के साथ नजर आओ। तो ये क्या आपका मतलब कोई आपका ये स्टैंड एक जगह क्यों नहीं रहता? हर आप तीस, तीसरे महीने अपना एजेंडा क्यों बदल देते हो?
मेरा कभी एजेंडा नहीं बदला। यदि आप क्षत्रिय वीर ज्योति मिशन की परिचायिका देखेंगे, उसके अंदर आर्थिक योजना भी है, सामाजिक योजना भी है, राजनीतिक योजना भी है, और अंतिम उसका जो लक्ष्य है वो है राम राज्य की स्थापना। और वो छोटी सी मिशन परिचायिका है, आपने भी पढ़ी है, और जिन बंधुओं ने नहीं पढ़ी उसको फिर पढ़ लें, बहुत कम सत्रह अठारह उसके अंदर पेज हैं, और उससे तिल भर भी मैं अलग हुआ हूं तो बताएं। लेकिन दिक्कत यह है, हाथी की किसी ने सूंड पकड़ ली, किसी ने पैर पकड़ लिया, किसी ने दांत पकड़ लिया, किसी ने उसके कान पकड़ लिए और बोले जी कान जैसा ऐसा है हाथी। तो वही राजेंद्र सिंह बसेठ के बारे में है, किसी ने कान देख लिया, किसी ने राजनीति देख ली, किसी ने समाज देख लिया, किसी ने संस्कार निर्माण देख लिया, किसी ने क्षत्रिय युवक संघ के शिविर में देख लिया। तो मेरा तो क्लियर कट एजेंडा है कि क्षत्रिय युवक संघ से जो मैंने सीखा है उसको कैसे क्रियान्वित किया जाए, और वही मैं प्रयास करता
नहीं, आपने शब्दों के जाल के अंदर तो फंसा के कह दिया कि किसी ने कुछ पकड़ लिया, किसी ने कुछ पकड़ लिया, आप लेकिन पार्टियां आप अक्सर बदलते रहते हो। तो क्या अब आप जो रामराज्य लाने की आपकी कल्पना है, क्या आप ये आपकी जो राष्ट्रवादी जन लोक पार्टी के नाम से जो शेर सिंह राणा ने बनाई है, क्या आप उससे रामराज्य लाएंगे?
हूं। देखिए, पहली बात तो यह है कि पार्टियां मैंने कोई कभी नहीं पकड़ी। पिछली बार भी जो दलित एक्ट की वजह से, प्रमोशन में आरक्षण की वजह से, जिसका पीड़ित मैं भी हूं, मेरा समाज भी है, उसके लिए हम लोगों को एक सबक सिखाना जरूरी था राजस्थान में और मध्य प्रदेश में, और उसको सबक सिखाने के लिए एक प्लेटफॉर्म की तरह समता आंदोलन समिति, जो पंडित पाराशर नारायण शर्मा जी हैं, उनके साथ हमारा शुरू से आंदोलन रहा है, और उन्हीं के आग्रह पर और विशेष आग्रह पर राष्ट्रवादी समानता पार्टी का राष्ट्रीय महामंत्री संगठन का पद मुझे लेना पड़ा। जबकि मैंने ये बात उनको पहले भी बताई थी कि मैं शुद्ध गैर राजनीतिक रहकर राजनीति पर दबाव बनाकर हमारे समाज का और सर्व समाज का जो हित हो सके उस ओर अग्रसर होना है। शब्दजालों की बात नहीं है, ये वास्तविकता है कि हमारा अंतिम लक्ष्य वास्तविक राम राज्य की स्थापना है, और उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि राम राज्य से पहले भरत राज्य लाने के लिए, और भरत राज्य ला, लाया जब जाता है जब भरत जैसे भाई यानी हमारे समाज के लोग एकत्रित होकर संगठित होकर, ऊर्जावान होकर एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था, इसी व्यवस्था से देखिए भरत राज्य कहां से आता है? भरत राज्य वर्तमान परिस्थितियां, यानी उन्हीं परिस्थितियों में राम जी की तरफ से या राम राज्य लाने की एक भूमिका बनाई जाती है। जहां तक राष्ट्रवादी जनलोक पार्टी का सवाल है, भाई शेर सिंह जी राणा, चूंकि आप जानते हैं मैं उनसे विशेष स्नेह करता हूं, वो मुझसे विशेष स्नेह करते हैं। और स्नेह का आधार ऐसा नहीं है कि हमारी कोई पहले रिश्तेदारी रही हो, उनका कृतित्व है जो उन्होंने किया है क्षत्रिय समाज की आन बान शान के लिए, चक्रवर्ती सम्राट पृथ्वीराज चौहान के सम्मान के लिए। वो अपने आप को जोखिम में डालकर और इतने अधिक जोखिम में डालकर उन्होंने किया है कि उस साहस को मैं सैल्यूट करता हूं। और इसीलिए भाई शेर सिंह जी राणा द्वारा जो रामराज्य से पहले भरत राज्य और खड़ाऊ राज्य की स्थापना की दिशा में प्रयास किया गया है, उसको मेरा पूर्णतः सक्रिय समर्थन है।
तो आप मतलब ये है कि आप शेर सिंह राणा जी के दम पर, यानी उनकी पार्टी के दम के ऊपर आप राम राज्य की स्थापना का सपना देख रहे हैं?
देखिए, राम राज्य की स्थापना तो खड़ाऊ राज्य से शुरू होती है। अब उसके लिए भरत जैसा भाई हो जो राम के प्रति इतना आस्थावान हो कि उनकी खड़ाऊ रखकर उनकी ओर से साम्राज्य चलाए, तो वो तो हो गई। आज भाई शेर सिंह जी राणा निसंदेह उसी दिशा में बढ़ रहे हैं। शेर सिंह जी राणा का कोई भी स्वार्थ कहीं भी राजनीति में हो नहीं सकता। सब जानते हैं कि वो सजा याफ्ता हैं, वो खुद राजनीतिक पद ग्रहण नहीं कर सकते, चुनाव नहीं लड़ सकते, लेकिन उसके बाद भी वो अपने आप को बेहद जोखिम में डालकर ये कार्य कर रहे हैं। आप जानते हैं अभी केस हाई कोर्ट में चल रहा है, पेंडिंग है। सरकार भी हाई कोर्ट में गई है, हम भी हाई कोर्ट में गए हैं। उनके इस कार्य से सरकार, वकील, जज, कितनी बड़ी रिस्क है ये, लेकिन जब वो इस रिस्क से नहीं डर रहे तो हम जैसों को कैसे डरना चाहिए? और कम से कम मैं तो नहीं डर सकता। मैं उनके साथ हूं, उनको पूरी तरह से इसमें जहां मेरी जरूरत होगी मैं दे रहा हूं।
नरूका साहब, आप एक बात बताइए कि आप कह रहे हैं कि वो सजायाफ्ता हैं और फूलन देवी का हत्या हत्या का उनके ऊपर आरोप है, कई साल तक वो जेल के अंदर रहे हैं, तो क्या एक सजायाफ्ता व्यक्ति को जनता स्वीकार करेगी नेता के रूप में?
सजायाफ्ता कानून के ये जो विरोधाभास विरोधाभास है ना, इनके कारण है। अदरवाइज शेर सिंह जी राणा जैसा निश्चल व्यक्ति, आपने उनका चेहरा देखा है, वो एक तपस्वी व्यक्ति है। फूलन का जहां तक सवाल है, फूलन, अब आप कहोगे ताड़का की हत्या राम ने कर दी, ये क्या मतलब हुआ? जो व्यक्ति सब समाज में ऐसे कार्य कर दे, फूलन की हत्या या फूलन का मरना या फूलन का जाना, ये हत्या नहीं, ये वध है। ये जिसने भी किया बहुत अच्छा किया है। कारण कि फूलन ने कोई सौ से ज्यादा लोगों को, निरपराध लोगों को, निर्दोष लोगों को उनकी नृशंस हत्या की है। बेहमई गांव में 22 लोगों की निर्मम हत्या की गई। उन 22 लोगों में 17 राजपूत भी थे, दो ब्राह्मण भी थे, दो हरिजन भी थे और एक अबोध बच्ची ढाई वर्ष की थी। अब आप ये बताइए कि उन अब लोगों ने फूलन का क्या बिगाड़ा था?
मैं पूछता हूं आपसे, फूलन का
चलिए, वो मुकद कोर्ट के अंदर था मामला, कोर्ट की बहस है, वो वकीलों की बहस है, हम उस पर नहीं जाते। मेरा आपसे ये पूछना है कि अभी जो ये आपकी परिवर्तन यात्रा निकाल रहे हैं, आप जन जागरण कर रहे हैं, तो क्या ये सारी की सारी राष्ट्रवादी जनलोक पार्टी के लिए ये तैयारी है विधानसभा चुनाव की, हरियाणा में जो आगामी विधानसभा चुनाव है उनके लिए?
देखिए, अभी तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हरियाणा में क्षत्रियों का अस्तित्व की लड़ाई है, खास तौर से राजनीतिक भागीदारी शून्य की गई है। और भी चार मुद्दे हैं जो बहुत ही राष्ट्रवादी मुद्दे हैं। गाय जैसे गौ माता है, हमारी कुलदेवी है, लेकिन गौचर भूमि ना होने के कारण वो आवारा घूम रही है, किसान इधर से लठ मारते हैं, उधर चली जाती है, बछड़े परेशान हैं। उनके लिए उन्नीस सौ सैंतालीस में जो गौचर भूमि थी उसको पुनः खाली करवाने के लिए ये एक अभियान है। छोटी छोटी बच्चियों जो बारह साल से छोटी बच्ची हैं वो दुर्गा का रूप होती हैं। सत्य सनातन धर्म में और छात्र धर्म में दुर्गा मानी गई है वो बारह साल से छोटी बच्ची, किसी भी जाति की हो, किसी की भी हो, वो उन छोटी छोटी बच्चियों के प्रति दरिंदगी होती हो और दुर्गा के पुत्र यानी क्षत्रिय बैठकर तमाशा देखते हो, ये भाई हमसे तो होगा नहीं। इसी चीज के लिए लेकर भाई शेर सिंह जी राणा ने इन तीन मुद्दों के साथ किसानों की बात है, किसान को अपनी उपज मूल्य निर्धारण खुद करने का अधिकार होना चाहिए, सक्षम किसान आयोग का गठन हो, किसान उसके सदस्य हों और हर राजपूत युवा को रोजगार मिले। अब आप तो ये भी कहोगे कि राजपूत युवा को रोजगार क्यों मिले? देखिए, जब व्यक्ति खाली होता है और ऊर्जावान होता है तो वो शस्त्र उठा सकता है, और यदि वो शस्त्र उठा लेगा तो नक्सलवादी बन जाएगा। मैं तो ये बिल्कुल नहीं चाहता कि राजपूत युवा शस्त्र उठा ले और नक्सलवादी बन जाएं, देश विरोधी हो जाएं। हम लोग खास तौर से उनको राष्ट्रवाद की धारा में लाने के लिए चाहते हैं कि उनको रोजगार मिले, सकारात्मक कार्य में लगे। इसलिए इन पांच मुद्दों को लेकर भाई शेर सिंह जी राणा चल रहे हैं और यदि ये इससे राष्ट्रवादी जनलोक पार्टी का गठन हो जाता है या उसको फायदा होता है तो मुझे बताइए गलत क्या है इसमें?
नहीं तो अभी जो आपकी 21 जुलाई की जो एक आप रैली का आयोजन कर रहे हैं, क्या ये एक तरह से आपका राजनीतिक ताकत दिखाने का प्रयास है?
ये अस्तित्व बचाने की लड़ाई है और हरियाणा में राजपूत राजनीति जो बांझ बन गई है उसके लिए पुनः पुनर्जीवन देने की एक लड़ाई है। देखिए, अब हम यहाँ रहते हैं, इसका गिनाने का हमारे पास क्या रास्ता है? हम ना तो हमारे जाट भाइयों की तरह पूरे हरियाणा में आग लगा सकते हैं, ना हम हमारे गुजर भाइयों की तरह पटरियां उखाड़ सकते हैं, ना हम और समाजों की तरह ये सारा काम कर सकते हैं। हम तो भगवान गौतम बुद्ध के रास्ते पर हैं। वो कहते हैं कि क्षत्रियों को सात बात जो उन्होंने क्षत्रियों के लिए बताई है, उनमें एक बात ये भी बताई है कि वर्ष में प्रांत के क्षत्रियों को समग्र रूप से एकत्रित होकर एक जगह जयघोष करना चाहिए। उस जयघोष से उनका राजनीतिक शक्ति भी, सामाजिक प्रभुत्व भी स्थापित होता है और उसी को हम दोहराने जा रहे हैं।
तो आप थे राजेंद्र सिंह जी नरूका, आप शेर सिंह राणा द्वारा की जा रही परिवर्तन यात्रा के प्रवक्ता हैं और आप चाहते हैं कि इस यात्रा के बाद में एक रैली के माध्यम से हरियाणा के राजपूतों की गिनती गिनवाई जाए, क्योंकि अब तक उनकी गिनती अन्यों के अंदर आती है, तो एक जातीय तौर पर एक आंकड़ा हो कि भाई यहाँ हरियाणा के अंदर इतने राजपूत हैं, ताकि उनकी राजनीतिक भागीदारी सुनिश्चित की जा सके। जुड़े रहे हमारे Gyan Darpan चैनल के साथ। हम फिर इसी इसी तरह की शख्सियत के साथ फिर हाजिर होंगे। धन्यवाद।